जिया दोस्तों आप सभी को बता दे जहां इस साल IPL 2020 में कुछ नई बदलाव हमें देखने को मिले हैं पहले सबसे बड़ा बदलाव तो यही है कि इस साल भारत देश में IPL ना होते हुए यूएई में IPL का आयोजन किया जा रहा है लेकिन वहाँ पर हमें IPL के मैचिस में भी कुछ बड़ोतरी देखने को मिल सकती है जहां पर IPL 19 स्टमबर से लेकर 10 नमबर तक बीच में हमें देखने को मिलेगा 10 नमबर को फाइनल खेले जाएगा तो 19 स्टमबर को पहला मैच लेकिन दोस्तों आप सभी को बदा दे जहां कुछ दुना पहले बड़ी ख़बर यह सामने आई थी कि विवो ने IPL 2020 को स्पोंसर करना सही नहीं समझा है कि जहां पर चीन और भारत की बीच बड़े सीमय विवात को लेकर विवो ने अपने कदम पीछे कर लिये थे तो वहीं IPL की BCCI ने नए स्पोंसर के तलाश शुरू कर दी है BCCI ने IPL के नए स्पोंसर की बिट्स में हिस्सा लेने वाले ब्रांड के लिए एक माप दंड तियार किया है यानि कि एक ऐसा माप दंड तियार किया गया है जिसके अंदर कुछ तहत बाते रखे जाएंगी जिसके बाद ही स्पोंसर उन लिष्ट के आएंगे जो कि इसमें बिट्स लगा पाएंगे बता दें जिस कंपनी का सालाना टर्नोवर तीन सो क्रोड़ों से कम नहीं होना चाहिए इसी वज़े से इस से कम टर्नोवर वाली कंपनियों को टेंडर भणने के लिए योग्ये नहीं माना जाएगा BCCI को वीवो से हर साल IPL के टाइडल के प्रायोजक यानि स्पोंसर के रूप में 444 प्रोड़ों पे मिलते थे इस साल ये देखना होगा कि कौन सी कमपनी प्रायोजक बनती है यानि स्पोंसर बनती है हाला कि BCCI ने ये भी साफ किया है कि सबसे ज़्यादा रुपे की बिड लगाने वाली कमपनी को ही स्पोंसर बनाना जवरी नहीं है कुछ तर्थियों को भी ध्यान में रखा जाएगा इसमें थर्ड पाटी को भी समझोते के अधार पर किसी तरह के अधिकार नहीं देने का प्राभधान किया गया है सितंबर में UAE में होने वाले IPL को लिएकर बिड परिक्रिया शुरू कर दी गई है 18 अगस इसके लिए अंतिम तारिक रखी गई है इस दिन नई स्पॉंसर के बारें पता चल जाएगा स्पॉंसर अधिकारी भी उस दिन उस ब्रांड को मिल जाएंगे रेवेन्यू शेर समझोते के तहत BCCI टाइडल स्पॉंसर से मिली पूरी राशी अपने पास नहीं रख सकती इसका 50 फिस दी टीमों के पास जाएगा बाकी बचीवी राशी BCCI को मिलती है 25 करोड सॉलाना हर टीम को पहले ही मिलते थे इस साल ये राशी कितनी होती है कि देखने वाली बात होगी इस साल मिलने वाले राशी बेट्स और स्पॉर्ट स्पॉंसर के चैन पर ही निर्बर करेगी आगामी कुछ दिनों में इस पूरी तरह साफ हो जाएगी कि आईपेल का नया सिजम सीजन इस सितंबर में UAE में खेला जाएगा लेकिन इसका स्पॉंसर कोन होगा नंबर तक चलने वाल इस टूर्णामेंट के लिए टीम में कोई रवाना होने का सिल्सला भी इस महिने से सुरू हो जाएगा जहाँ पर कड़े नियमों के बीच टूर्णामेंट आयोजन कराया जाएगा सभी का हैल्थ का काफी खास ध्यान लख जाएगा खिलाडे को स्विर्णामज के लिए निकलने से पहले यानि की खिलाडे को स्विर्णार्व अमिरात के लिए करने से पहले दो बार कोरोना टेस्ट करवाना आनिवारे होगा इसके अलावा UAE में काफे काड़निया भोंगे हैल्थ को लेकर आपकी फिटनेस को लेकर और IPL से एक महने पहले आपकी ट्रेक्टिस शुरू कर दियागी ऐसा खिराड़ों के लिए कुछ प्रावधान जारी किये गए हैं लेकिन कौन सी वो कंपनी होती है या फिर वो इंडिया की कंपनी होती है या फिर कोई विदेश की जो इस IPL को स्पोंसर करेगी हम आशा तो ये करते हैं कोई इंडिया की कंपनी ही स्पोंसर करें करोडों में कई ऐसी कंपनी है जो स्पोंसर कर सकती है जैसे पतन चली जियो डिजिटल लाइफ जो की मुकेशंबाने की हिबाबरामदेश की पतन चली या फिर बाइजूस जो की इंडिया टीप को कोई ऐस स्पॉंसर करता है उसके साथ हमें ताफ साथ देखने को मिलता है वीव आईपयल 2020 अभी तक सुन निमारा सादी के नप स्रिफ आईपयल 2020 रहे गया है इस पॉंसर का नाम जुड़ते ही कंपनी का नाम आगे जुड़ जाएगा नेक्स्ट नैन स्पोर्स की रिपोर्ट